जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम बाबा रामदास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Dadda Ki Khari Khari। तो अब आज की वीडियो का जो शीर्षक है ना, वो मैंने रखा है कुश्ती के तीन गद्दार, विनेश साक्षी और बजरंग के यार। तो अब बड़ा सोच समझ के रखा है, बहुत विचार के। और मैंने इन तीनों को अगर कुश्ती का गद्दार, ट्रेटर्स घोषित किया है तो बहुत सोच समझ के किया है। आज मैंने एक वो देखा थंबनेल, जिसमें विनेश फोगाट रतन टाटा और Tata Motors से ये अपील कर रही हैं कि आपने जो पैसा पहलवानों के लिए दान दिया है, चेक करो वो पहलवानों तक पहुंचा कि नहीं पहुंचा। तो अब सब मेरे लिए तो अच्छा, मैं तो हूं कि हर चीज़ की जड़ में जाता हूं। मैं कहीं पढ़ लिया, कहीं कोई थंबनेल देख लिया, किसी का बयान सुन लिया, किसी यूट्यूबर या किसी दो कौड़ी के पत्रकार की बात सुन ली, तो मैं उस पर विश्वास नहीं करता। मैं मामले की जड़ तक जाता हूं। तो मैंने सबसे पहले तो आधिकारिक सूत्रों से, जो आधिकारिक लोग हैं, जो पूरे सब्जेक्ट के ज्ञाता हैं, जिनका ये विषय है, उनसे पूछा कि भैया आज तक Tata Motors ने पहलवानों के लिए या कुश्ती के लिए कितना दान दिया है? तो उन्होंने कहा कि जी एक पैसा भी दान नहीं दिया, नो डोनेशन। उन्होंने कोई डोनेशन नहीं किया। मैंने कहा फिर क्या किया है? कहता जी हम उन, तो बताने वाले ने बताया कि हम यानी wrestling federation of India यानी कि भारत के पहलवान, हम Tata Motors का प्रचार करते हैं, हम उनके ब्रांड एम्बेसडर्स हैं। Indian wrestling is the brand ambassador of Tata Motors. जहां कहीं भी कुश्ती होती है तो हमारे पहलवान, हमारा पूरा एस्टैब्लिशमेंट Tata Motors का प्रचार करता है, वहां उनके बोर्ड्स लगते हैं और बदले में वो हमको पैसा देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब ये हमारे क्रिकेटर्स या हमारे फिल्म स्टार्स, जब वो जब वो शाहरुख खान जो है वो we John cream का प्रचार करता है तो we John वाले शाहरुख खान को दो चार दस करोड़ रुपया देते होंगे, तो वो शाहरुख खान को वो पैसा दान नहीं देते।
शाहरुख खान ने उनका प्रचार किया है। शाहरुख खान ने पूरे देश को, दुनिया को बताया कि मैं तो जी वी जॉन से दाढ़ी बनाता हूं, तो आप भी दाढ़ी बनाया करो वी जॉन से। तो इतना बोलने के कि मैं वी जॉन से दाढ़ी बनाता हूं, आप भी बनाओ, शाहरुख खान दस करोड़ रुपए मान लो लेता है, तो वीजॉन उसको वो दस करोड़ दान नहीं देती, वो सब एंडोर्समेंट है, वो उसका प्रचार कर रहा है और उसके बदले में पैसा ले रहा है। तो WFI के स्पॉन्सर्स हैं Tata Motors, पांच साल के लिए उनका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, शायद चार साल के लिए, और उस चार साल का Tata Motors ने पंद्रह करोड़ रुपया दिया है। तो Tata Motors ने पहलवानों को देने के लिए कोई दान नहीं दिया है। अब ये WFI पर डिपेंड करता है कि वो उस पंद्रह करोड़ रुपए को या जो भी एक्स वाई जेड रकम आई है वो कहाँ खर्च करती है, कैसे खर्च करती है। तो ये WFI का इंटरनल मैटर है। और WFI एक स्वायत्त संस्था है, परंतु उसका भी सालाना ऑडिट होता है, जैसे कि देश में किसी भी कंपनी का, किसी भी संस्था को ऑडिट होता है, किसी भी एनजीओ का, किसी कंपनी का, किसी भी सरकारी ऑफिस का, किसी का भी, प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो, ऑडिट होता है। तो WFI का भी ऑडिट होता है और WFI बताती है कि जी इतना पैसा यहां से आया, इतना खर्च हुआ, ये हमारी बैलेंस शीट है, खत्म। तो अब मैंने पता लगाया साहब कि ये अचानक विनेश फोगाट, इससे पहले बजरंग पूनिया ने भी ये बयान दिया था, साक्षी मलिक, ये Tata Motors के लिए ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं और ये Tata Motors को भड़का रहे हैं कि WFI फंड्स का मिसयूज करती है और चेक करिए कि पहलवानों को दिया कि नहीं दिया। तो मैंने कहा यार ये आखिर Tata Motors को क्यों भड़का रहे हैं WFI के खिलाफ? अच्छा, इस भड़काने का उद्देश्य इसके पीछे क्या है कि Tata Motors जो है WFI की funding बंद कर दे। भाई इन्होंने क्या किया, WFI को पूरी दुनिया में बदनाम किया ना। UWW को इन्होंने मेल्स लिखी कि ना ना वो यहाँ तो सब सत्सन हो रहा है, भारतीय लड़कियां सुरक्षित नहीं है WFI में, यहां मत कराओ एशियन चैंपियनशिप। यही तो हुआ था ना, तभी तो जो नई दिल्ली में चैंपियनशिप होने वाली थी वो नई दिल्ली से बाहर हुई।
तो उसी तरह अब Tata Motors को भड़काया जा रहा है कि आप गलत लोगों को पैसा दे रहे हैं, WFI को पैसा मत दीजिए, WFI को जो आप सो कॉल्ड तथाकथित दान दे रहे हैं वो मत दीजिए। तो मैंने कहा यार ये आखिर WFI को से के खिलाफ Tata Motors को भड़काने के पीछे क्या राजनीति है, क्या उद्देश्य है? आखिर Tata Motors को ऐसी गलत सूचनाएं या गलत इंप्रेशन क्यों ऐसा किया जा रहा है? और देखिए एक बात आपको और बता दूं मैं आपको, जैसे आपको ध्यान होगा कि बेन जॉनसन जब डोप स्कैंडल में पकड़ा गया था 1988 ओलंपिक्स में, या ऐसा कोई भी स्टार, चाहे वो सिंपल ऐसा है कोई सोशल सेलिब्रिटी हो या स्पोर्ट्स स्टार हो या कोई भी स्टार हो, जब वो कभी अचानक किसी बहुत बुरे स्कैंडल में फंस जाता है या जेल चला जाता है या कोई बहुत बदनामी वाला काम हो जाता है, तो जितनी भी कंपनियां उससे अपना प्रचार करा रही होती हैं वो अपने हाथ खींच लेती हैं और अचानक धड़ाधड़ धड़ाधड़ उसके सारे एंडोर्समेंट के जो सारे जो उसके मॉडलिंग के जिन जिन प्रोजेक्ट्स की वो प्रचार करता है वो सब बंद हो जाता है। तो इन पहलवानों की एक रणनीति है कि भारतीय कुश्ती को, wrestling federation of India को इतना बदनाम कर दिया जाए कि कोई भी कंपनी इनसे कॉन्ट्रैक्ट ना करे, कोई कंपनी इनसे अपना प्रचार ना कराए और कोई कंपनी ये WFI के सारे funding के जो स्रोत हैं वो सूख जाए। अच्छा, अगर WFI के सारे स्रोत सूख जाएंगे तो नुकसान किसका होगा साहब? भारतीय कुश्ती का ही तो होगा ना, क्योंकि आखिर फेडरेशन भी जो भी खर्चा करती है वो इंडियन wrestling पे ही तो खर्चा करती है ना। तो आखिर हमारे ये तीन सो कॉल्ड सबसे सीनियर पहलवान, सबसे सेलिब्रेटेड रेसलर्स जो धरनाजीवी बन के jantarmantar पे धरने दे रहे हैं, ये कुश्ती को और WFI को और कुश्ती के हितों को इस तरह नुकसान पहुंचाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? तो इसके पीछे तब मैंने देखा कि कुछ और कंपनियां हैं जो कि इन पहलवानों को स्पॉन्सर करती हैं या इनको विभिन्न तरीके से फंड्स देती हैं और अपना प्रचार करती हैं, और ये उनका बिजनेस है। यहाँ मैं उनका नाम नहीं ले रहा हूँ जानबूझ के, क्योंकि उसमें कुछ लीगल इम्प्लीकेशंस आ जाते हैं। तो वो कंपनियां करती क्या है कि ये जो हमारे जो स्टार खिलाड़ी होते हैं ना, इनको स्पॉन्सर करती हैं और दुनिया को ये बताने की कोशिश करती है कि हम तो भारतीय कुश्ती तो हम ही चला रहे हैं, ये जितने ओलंपिक मेडल आ रहे हैं हमारी वजह से ही आ रहे हैं। तो मैंने पूछा कि भैया आखिर इन कंपनियों के पास पैसा कहाँ से आता है, ये इनका क्या सोर्स ऑफ, आखिर कहाँ से वो फंड इकट्ठे करके जो है इन पहलवानों पे खर्च करती हैं? तो कहते था वो जो CSR होता है ना, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये है कि हिंदुस्तान की जितनी भी कंपनीज जिनका एक निश्चित मात्रा से ज़्यादा टर्नओवर है, या कहने के मतलब जो बड़ी-बड़ी कंपनीज है, भारत सरकार ने एक उन पे एक नियम बना रखा है कि आप अपने टोटल जो आपका जो टर्नओवर है या जो भी टोटल प्रॉफिट्स है उसका कुछ प्रतिशत सोशल काम पे खर्च करेंगे। जैसे अगर एक कोई कंपनी 1000 करोड़ की है तो उसको 100 या 200 करोड़ रुपया सोशल वर्क के लिए खर्च करना अनिवार्य है। तो एक कंपनी को मान लीजिए साल में 100 करोड़ रुपया खर्च करना है, तो कोई जो है वो स्वच्छ भारत पे फंड्स लगा रही है, कोई कुएं खुदवा रही है, हैं, कोई नहरें बनवा रही है, कोई बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे अभियान चला रही है, कोई विकलांगों के लिए काम कर रही है, कोई रिसर्च पे फंड दे रहा है, कोई गरीब बच्चों को पढ़ा रहा है, कोई हायर एजुकेशन पे बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस बनवा रहा है। तो ऐसे हर कंपनी का अलग अलग क्षेत्र है। तो कुछ कंपनियां स्पोर्ट्स पे खर्च करती हैं। तो ये जो कंपनीज हैं ये क्या करती हैं, इसी तरह बड़े बड़े कंपनीज के पास जाके उनसे बात करके कि साहब हम स्पोर्ट्स मैनेजमेंट करते हैं, these are called sports management companies. तो ये बड़ी बड़ी कंपनियों से सीएसआर लेके आती हैं और सैकड़ों करोड़ रुपए, हजारों करोड़ रुपए की funding आती है इनके पास। इसमें से मुझे ऐसा बताया गया कि ये मुश्किल से 10-20% पैसा ये कुछ खिलाड़ियों को बांट देती है, उन खिलाड़ियों को कि जिनको कि इन्होंने पिछले 4-5 साल में जिनका चयन किया है, जो जिनमें की पोटेंशियल होता है ओलंपिक्स में पदक जीतने का या वर्ल्ड चैंपियनशिप में पदक जीतने का। और ये तो पता लगाना बहुत ही आसान होता है। आप किसी भी नेशनल चैंपियनशिप में या जूनियर नेशनल चैंपियनशिप में बैठ जाइए तो एक समझदार आदमी छांट लेगा कि यार ये जो बच्चा है ये प्रॉमिसिंग लग रहा है। साथ में एक दो एक्सपर्ट कोचेज और एक्सपर्ट्स बिठा लेते हैं ये उस किसी एक गेम के, और जो बच्चा जूनियर में आज फर्स्ट आया है, जो बच्चा आज कैडेट में फर्स्ट आया है, वो आने वाले 5-7 सालों में संभावना है कि ये अच्छा पहलवान बन जाएगा। तो मान लीजिए एक 17 साल का बच्चा है, आपने उसको चयन कर लिया और ये कैडेट्स में ये इन बच्चों को सिर्फ 10,000 रुपये, 20,000 रुपये, 50,000 रुपये जैसे मामूली रकम देके एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करा लेते हैं। अब एक गरीब बच्चा है जिसको जिंदगी में पहली बार 10,000 रुपए का या 50,000 रुपए का, 5,000 रुपए महीने साल तक का ऑफर दिया है इन्होंने। बहुत सारे बच्चों से इन्होंने मात्र 10,000 रुपए सालाना दे करके एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करा लिया। और साहब पता लगा उस बच्चा, वो तो बेचारा अनपढ़ बच्चा, उसको तो पता ही नहीं कि मैं किस चीज़ पे सिग्नेचर्स करना हूँ। पता लगा कि उस, अच्छा वो कॉन्ट्रैक्ट होता है 100-150 पेज का, 200 पेज का कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें वो बच्चा अपने आप को, जैसे वो 18 साल से ऊपर के बच्चों के साथ करते हैं, अगर सत्रह साल का बच्चा है तो सिर्फ एक साल का करेंगे, एक साल देकर उसको फंसा लेंगे, अठारह साल का होते ही ये कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे, जिसमें कि ये लिखा होता है कि मैं अगले दस साल तक इस कंपनी के साथ ये करार करता हूं कि मैं इनके लिए खेलूंगा, हैं, और ये ये मुझे ये मदद करेंगे। तो उसमें जो मदद की रकम होती है वो बहुत ही मीगर तुच्छ होती है। ऐसा ब्रजेंद्र सिंह जो ये हमारा ओलंपियन बॉक्सर हुआ है ना, इसके साथ भी ये कंपनी ने यही किया और अगले दस साल तक मात्र दस हजार रुपये सालाना पे, जबकि वो ओलंपिक से मेडल जीत के लेके आया था और उसकी वर्थ जो है करोड़ों रुपए हो चुकी थी, तब भी वो मात्र दस हजार रुपये सालाना पे उसको जो है वो गले में इसकी रस्सी बांध के उसको टहलाते रहे और उसको कोई अधिकार नहीं था कि अपनी मर्जी से वो कहीं चला जाए या कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन कर ले या किसी इवेंट में भाग ले ले। वो कंपनी ही उसको वहां भेजती थी और पैसे उस कंपनी के। मान लीजिए अगर आपने किसी से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है और अब आप बहुत बड़े स्टार हो गए और आपको अब जो है आपको विजॉन शेविंग क्रीम का विज्ञापन करना है तो आप नहीं कर सकते। वो कंपनी के साथ आप उस कॉन्ट्रैक्ट से बंधे हुए हैं। वो कंपनी उस विजॉन क्रीम से दस करोड़ रुपए लेगी और आपको वो दस हजार रुपए देने के लिए बाध्य है। आपको चाहे तो वो मात्र दस हजार रुपए देके विजॉन का विज्ञापन कराएगी। क्यों? क्योंकि आपने दस साल पहले उससे एक कॉन्ट्रैक्ट किया था, पांच साल पहले एक कॉन्ट्रैक्ट किया था जब आप बच्चे थे। तो साहब विजेंदर बॉक्सर हाई कोर्ट तक लड़ा कि साहब मैं तो बच्चा था, मुझे मालूम था ये किस पे साइन मुझसे करा रहे हैं, इन्होंने तो मुझे दस बीस हजार रुपये पे साइन करा के अब ये मेरा शोषण कर रहे हैं। हाई कोर्ट ने रूलिंग दी कि भैया आप बच्चे थे या नहीं थे, आप अनजान थे, आप अनपढ़ थे, इससे हमें मतलब नहीं है। हम इतना जानते हैं कि आपने एक कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है और उसे ऑनर कीजिए। तो साहब ये जितनी भी स्पोर्ट्स मैनेजमेंट कंपनीज है ना, दस में से नौ यही काम कर रही हैं, एक आध कोई ठीक ठाक है। मैं नाम यहाँ इस अच्छा मुझे सबके नाम सबका डिटेल मालूम है, पर I am not taking names. तो साहब वो कंपनियां इन खिलाड़ियों से डायरेक्ट डील करती हैं। अच्छा, बाकी स्पोर्ट्स मैनेजमेंट होता कैसे है? इन खिलाड़ियों को ओलंपिक में पदक जीतने के लिए सबसे बड़ा जो काम कर रही है वो तो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और भारत सरकार की टॉप स्कीम है, जिसने 150 करोड़ रुपया पिछले पांच सालों में wrestling पे खर्च किया है। 150 करोड़ रुपया भारत सरकार ने, वो मेरा आपका टैक्स पेयर्स मनी है। असली काम तो टॉप्स कर रही है, भारत सरकार कर रही है।
उसके अलावा जितना सामर्थ्य होता है फेडरेशन करती है, इसके बाद ये कंपनियां करती हैं। तो साहब ये कंपनियां काम क्या करती हैं, जरा आप ये सुन लीजिए। फॉर एग्जाम्पल, हमारी एक बड़ी मशहूर यही धरना जीवी पहलवान विदेश में गई ट्रेनिंग करने, तो अब वो टॉप्स के खर्चे पे गई। टॉप्स जो है आपको विदेश में एक्सपोजर का और ट्रेनिंग का खर्चा देता है। अब 55 किलो की पहलवान है, अब अपने साथ एक स्पैरिंग पार्टनर ले जा सकता है। तो ये इतनी धूर्त, इतनी दुष्ट और इतनी करप्ट है। भैया तुम अपना स्पेयरिंग पार्टनर, चलो कोई अच्छी लड़की ले जाओ, अपना पार्टनर, वो नया बच्चा ले जाओ, कोई नई जूनियर अच्छी उभरते हुए रेसलर ले जाओ, उसको भी एक्सपोजर मिलेगा। तो ये अपनी पर्सनल दोस्त, मित्र, रिश्तेदार, बहन है, भाभी, इस टाइप के लोगों को ले जाते हैं। अब मैडम का हुआ था नया नया ब्याह, तो उनका खर्चा तो दिया टॉप्स स्कीम ने, इन्होंने क्या किया, उस कंपनी से जो स्पोर्ट्स मैनेजमेंट कंपनी है, अपने पति देव का टिकट और वहां पे रहने का पति देव का खर्चा उस कंपनी से करा लिया। और कंपनी ने जो है, कंपनी को तो कोई पूछने वाले है नहीं, वो तो प्राइवेट कंपनी है। अच्छा, कंपनी भी पैसा कहां से दे रही है? मैंने आपको बताया सीएसआर से। 100 करोड़ रुपए की funding जुटाई, मुश्किल से 10 या 20% इन पहलवानों पे इस तरह खर्च कर दिया। ट्रेनिंग लेने जा रही है पहलवान, पतिदेव साथ में जा रहे हैं, पतिदेव 110 किलो के, वो भी पहलवान है। डेढ़ महीना साहब यूरोप में सरकार और उस कंपनी के खर्चे पे क्या शानदार हनीमून मना सर। बाकी ओलंपिक की पहलवानी तो चल ही रही है। फिर वो अलग बात है कि ओलंपिक में पहली कुश्ती में ढेर हो गए, वो अलग बात है, उस पर चर्चा नहीं करेंगे। तो साहब वो कंपनी इनको प्यारी क्यों नहीं लगेगी? तो फेडरेशन बोलती थी कि अरे यार तुम ना हमारी कुश्ती को बर्बाद कर रहे हो, ये उस कंपनी को। आपको याद होगा कि जब टोक्यो ओलंपिक से भारतीय दल जब फारिग हो गया तो WFI president Braj Bhushan Sharan Singh से पूछा गया था कि साहब आपके मेडल आए, कुश्ती ने अच्छा परफॉर्म किया। उन्होंने कहा ठीक है, अच्छा, I am very happy, पर मैं संतुष्ट नहीं हूँ, मैं कम से कम 5 मेडल्स का सोच के गया था, कम से कम 5 मेडल, हम सिर्फ 3 लेके आए हैं या 2 लेके आए हैं, तो 3 मेडल हमारे ये कंपनियां खा गई जिन्होंने हमारे पहलवानों को खराब किया। पर पहलवानों को तो वही कंपनी अच्छी लगती है, क्यों? क्योंकि वो कंपनियां इनकी अय्याशियां करा रही हैं। मैंने अय्याशी शब्द क्यों बोला? हमारी एक पहलवान डेढ़ महीना हिंदुस्तान के एक हिल स्टेशन पे मैं तो जी वहाँ पहलवानी करूँगी, क्योंकि यहाँ मई जून गर्मी है तो मैं ठंडे मौसम में पहलवानी करूँगी। तो खर्चा कौन दे रहा है? थोड़ा टॉप से ले लिया, थोड़ा ये वाली कंपनी ने दे दिया। तो पता लगा मेरे मम्मी भी जा रही है, मेरे पापा भी जा रही है, मेरा भाई भी जा रहा है, मेरे भाभी भी जा रही है। तो अब टॉप्स जो है भाई भाभी मम्मी पापा का खर्चा तो देगा नहीं, देगी नहीं शिमला मनाली का। तो मम्मी पापा भाई और भाभी का टिकट करा लिया उस स्पोर्ट्स कंपनी से, स्पोर्ट्स मैनेजमेंट कंपनी से। स्पोर्ट्स मैनेजमेंट कंपनी ने इनको इक्विपमेंट के लिए, किट के लिए पैसे दिए। अब मैडम का पैर है छः नंबर का, पापा का पैर है दस नंबर का, तो पापा के लिए दस नंबर का नाइकी का शू ले लिया। कंपनी को बोल दिया अरे छः नंबर ही दिखाना। जब बिलिंग हुई, अब कंपनी बिलिंग करेगी ना, कंपनी भी तो सीएसआर में लोगों को बताएगी ना कि हमने दस करोड़ रुपए कहाँ खर्च किया। तो हमारी स्टार खिलाड़ी के पापा के लिए किट खरीदी गई, पापा के लिए नाइकी के आठ हज़ार के शूज़ खरीदे गए, पर शूज़ थे दस नंबर के, बिलिंग हुई छः नंबर की। दिखाया यह गया कि हमारी स्टार खिलाड़ी ने खरीदे हैं, पर खरीदे गए थे पापा के लिए। स्टार खिलाड़ी गई गोवा खेलने, गोवा में ट्रेनिंग करने या कंपटीशन लड़ने, वो खर्चा टॉप्स ने दिया। अब पतिदेव भी साथ जाएंगे, उसका टिकट स्पोर्ट्स कंपनी से करा लिया। अब जैसी Tata Motors है वैसी ये सारी कंपनीज हैं। तो साहब उनको लगता है कि साहब Tata Motors का ज़्यादा प्रचार होता है, हमारा नाम तो कहीं कहीं कॉस्ट्यूम पे छोटा सा लिखा आता है, Tata Motors बड़ा लिखा होता है। तो अब वो ये चाहते हैं कि साहब WFI को जो Tata Motors एंडोर्स कर रही है ना, वो उसको हटा के हम ही हम दिखें चारों। तो ये सब उन दो कंपनियों का दुष्प्रचार है जो कि Tata Motors को भड़काया जा रहा है कि आप WFI से अपनी funding, अपना एंडोर्समेंट का कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म करिए, क्योंकि यह एक बदनाम संस्था है जिसका नाम है WFI। ये तो खिलाड़ियों का शोषण करती है, तो ऐसी शोषण करने वाली संस्था को आप क्यों एंडोर्स कर रहे हैं? तो साहब Tata Motors और रतन टाटा से बार बार अपील करके WFI को बदनाम करके WFI की funding बंद कराने की कोशिश की जा रही है। इसीलिए मैंने इनका नाम दिया है कि कुश्ती के तीन गद्दार, बजरंग, साक्षी और विनेश के यार।
आपको मेरे आज की हेडिंग का मतलब समझ में आया कि बजरंग, साक्षी और विनेश और उसके यार मिलके, मान लीजिए पंद्रह करोड़ की funding हो रही है और अगर वो बंद हो जाए तो आज किसका नुकसान होगा तब? इंडियन wrestling का। और इनके यार वो तो इनके सिर्फ इनके और इनके पति के और इनके पापा की funding कर रहे हैं इंडियन wrestling से। बाकी बाकी जूनियर पहलवानों को तो किसी को पाँच हजार देते हैं, किसी को दस हजार रुपये सालाना देते हैं, किसी को पचास हजार देते हैं। दो चार छह रेसलर, दस बीस रेसलर्स को उन्होंने दस दस हजार रुपये सालाना पे कॉन्ट्रैक्ट कर रखे हैं। तो इसीलिए wrestling federation of India ने एक नियम बनाया था कि आज के बाद WFI का कोई भी पहलवान यदि किसी भी कंपनी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो सबसे पहले he will go through WFI, WFI के थ्रू ही जाएंगे। और यदि आप कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं किसी कंपनी के साथ तो उसको पहले WFI का वकील उस कॉन्ट्रैक्ट को स्टडी करेगा। वो ये, क्योंकि वकील तो सब बात को समझता है ना कि कहां से एक बच्चे को फंसाया जा रहा है अगले दस साल के लिए। तो वकील उस, फिर वकील एक कॉन्ट्रैक्ट ड्रॉ करेगा, तो बच्चा कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा। WFI के द्वारा अपॉइंटेड एक पूरा सिस्टम उस बच्चे को गाइड करेगा कि ऐ तुमको अगर किसी कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करना है तो उसकी शर्तें ये होनी चाहिए, इन शर्तों पे करो, क्योंकि आज न तुम छोटे से बच्चे हो, आज न तुम कैडेट में थर्ड आए हो, कल को तुम ओलंपिक में से गोल्ड लाओगे। तो ये कंपनी, ये जो हमारा जो वकील है, जो WFI का जो सिस्टम है, वो आपको उस दिन के लिए प्रोटेक्ट कर रहा है कि हम, हमारा बच्चा इन कफन खसोट, इन लुटेरी कंपनीज के साथ आज बचपने में कोई गलती करके अगले दस साल के लिए किसी कॉन्ट्रैक्ट में ना फंस जाए। तो इन्होंने सब बहुत विरोध किया कि हमारी जो पर्सनल फंडिंग्स हैं इन कंपनियों द्वारा उसको WFI disturb कर रही है। जी नहीं, WFI सचमुच आपको अगले दस साल तक हो सकने वाले आर्थिक शोषण से बचाने की कोशिश कर रही है। और इस बात को ये स्टार खिलाड़ी बहुत अच्छी तरह समझते हैं। पर इनका क्या है कि खुद तो इन्होंने गफ्फे खा लिए, खुद तो इनको जो हासिल होना था हो चुका, खुद तो इनको द्रोणाचार्य और अर्जुन अवार्डी और पद्मश्री और भीम अवार्ड और यह अवार्ड और दांचर अवार्ड इनको, इनके बाप को, इनके पति को, इनके ससुर को मिल चुके। खुद तो इनको एक से एक शानदार नौकरियां और करोड़ों रुपए मिल गए। अब तो साहब इनके विधायकी लड़नी है कांग्रेस के टिकट पे। पर साहब जो आने वाले छोटे छोटे बच्चे हैं उनका भविष्य क्यों खराब कर रहे हो? इसीलिए मैं इनको कुश्ती के गद्दार बोलता हूं।
भारतीय कुश्ती के तीन गद्दार, विनेश, बजरंग और साक्षी के यार। और ये वीडियो इसलिए बनाई है कि सारे पहलवान, सारा wrestling का एस्टैब्लिशमेंट और सारे खेल प्रेमी, सारे कुश्ती प्रेमी इस दुष्चक्र, इस षड्यंत्र को समझें कि ये लोग कैसे कुश्ती को खराब कर रहे हैं, ये किस प्रकार कुश्ती की जड़ों में मट्ठा डाल रहे हैं, ये कैसे हमारे छोटे-छोटे बच्चों का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। ये तीनों गिद्ध और मगरमच्छ, ये तीन मगरमच्छ हैं कुश्ती के नए। पहले याद है आपको मैंने एक सीरीज बनाई थी अजगर और मगरमच्छ। ये तीन नए मगरमच्छ पैदा हुए हैं भारतीय कुश्ती के, जो इन बच्चों का हक खाएंगे। तो साहब इनका पोल खोल अभियान ऐसे ही चलता रहेगा। अगली वीडियो का इंतज़ार कीजिए। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.